नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में हम KVS TGT मैथ्स के सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। हालांकि आप सभी को पता चल चुका होगा कि KVS का जो अब एग्जाम का पैटर्न है वो चेंज हो चुका है, जिसमें अब 100 मार्क्स जो है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक कर दिया गया है। यानी कि ये जो वीडियो है इसमें हम उसी सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे, यानी कि जो आपका 100 मार्क्स का मैथ आएगा उसके बारे में आज हमने डिस्कशन करनी है। ठीक है, तो आप सभी ने वैसे तो डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ लिया होगा, सिलेबस क्या है ये भी आपने देख लिया होगा, लेकिन एक टीचर होने के नाते ये मेरा फर्ज बनता है कि मैं भी आपको गाइड करूं। इसी के लिए मैं लेट हुआ, इंफॉर्मेशन मैंने जो है इकट्ठी की ताकि मैं एक सटीक इंफॉर्मेशन आपको दे सकूं, आपको एग्जाम की तैयारी में कोई दिक्कत ना आए, इसलिए जो ये वीडियो है वो इतनी लेट आ रही है। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे कि जो सिलेबस आपका आएगा वो कहाँ से आएगा, कहाँ से आपको पढ़ना है, कैसे आपको तैयारी करनी है। ठीक है, तो इसी के साथ फिर कर लेते हैं एक बार वीडियो को शुरू। तो जो ये आपका एग्जाम आएगा 100 मार्क्स का KVS का, इसका जो मैथ्स आएगा वो आपका, आपने देखा होगा नोटिफिकेशन में सबसे ऊपर स्पेशली मेंशन किया हुआ है, मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं। इसमें लिखा है कि subject specific syllabus includes the concept of NCERT CBSE syllabus and text book, और टेक्स्ट बुक जो है वो क्लासेस 6 टू 10th तक की, यानी कि जो सिलेबस रहेगा बेसिकली वो 6th class से लेके 10th class तक का आपका जो है एग्जाम में पूछा जाएगा। However, the question will be testing the depth of understanding and application of this concept at the level of graduation. ये जो लाइन लिखी है कि भाई ये आपसे ग्रेजुएशन लेवल तक का पूछा जाएगा, इसी को लेके मैं लेट हुआ, जिसके लिए मैं आज अपने टीचर से मिला जो, अ, एमएससी पीएचडी हैं डॉक्टर रविकांत अग्रवाल, उनसे मेरी बात हुई, जो अभी इस टाइम पे जो स्कूल लेवल्स की बुक्स हैं उनको लिख रहे हैं, क्योंकि स्कूल में भी अब जो पैटर्न आने लग गया उसमें भी आपका जो कुछ पोर्शन है वो ऑब्जेक्टिव रहेगा। ठीक है, तो उन सर से मैं मिला, मैंने कहा सर ये ऐसा ऐसा इसमें मेंशन किया हुआ कि क्या करना चाहिए ताकि जो कोर्स है वो इस तरह का हो कि बच्चा उसको पढ़ के अपने फाइनल टारगेट को अचीव कर सके, क्योंकि भाई नौकरी का सवाल है तो कोई रिस्क नहीं ले सकते थे। और आपने देखा भी होगा आपसे पहले भी जो मैंने क्लासेस पढ़ाई हैं, जैसे कि HTET का मैथ मैंने पढ़ाया था जिसके लिए मैंने रामबाण क्लास ली थी, उसमें से एज it is question आपके जो हैं वो आए हुए थे। तो वो कैसे तैयार होता है कंटेंट, उसके लिए या तो हम प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करें, ठीक है, उसके बिहाफ पे आपको कंटेंट बताएं। लेकिन ये जो KVS में मैथ ऐड हुआ है या ये जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक हुआ है, ये फर्स्ट टाइम हुआ है, इससे पहले ऐसा नहीं होता था। तो कोई प्रीवियस ईयर पेपर तो है नहीं जहां से हम इसके बारे में पता कर सकें। तो इसके लिए ही मैं डिले हुआ, मैंने पूरा स्टडी किया कि क्या करना चाहिए, कैसे करना है, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आज मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। अब ये जो टॉपिक्स, जैसे कि यहां बोला है कि सिक्स टू टेन, तो सर से जो मेरी बात हुई थी उन्होंने कहा कि ये जो सिलेबस है वो टेन तक का आएगा, लेकिन हाँ डिफिकल्टी जो होगी यानी कि क्वेश्चंस का जो लेवल होगा वो थोड़ा सा अच्छा लेवल होगा। और आप सभी भी जानते हैं कि KVS का जो लेवल है वो हमेशा से अच्छा आता रहा है, इतने सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछेगा। तो इसके लिए मैंने एनवीएस के पेपर को भी ऑब्जर्व किया जो अभी नवंबर में हुआ था आई थिंक, उस पेपर को भी मैंने ऑब्जर्व किया। इसके अलावा UPTET के जो पेपर है उनको भी ऑब्जर्व किया कि TGT पर किस लेवल से जो है मैथ्स पूछा जाता है। लेकिन एक बात सच है कि इन्होंने जो मेंशन किया है, जो सिलेबस मेंशन किया है, ये इससे बाहर नहीं पूछने वाले हैं। तो इस बात के लिए तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइएगा कि सिलेबस जो है वो सिक्स टू टेन तक का ही आपसे पूछा जाएगा। तो अब बात आती है कि फिर तैयारी कहां से करनी है। तो तैयारी के लिए देखो सबसे पहला जो चैप्टर है दैट इज रियल नंबर्स। अब ये अगर आ, वैसे तो आप सभी ने एडवर्टीजमेंट देख ली होगी, कोशिश मैंने की है कि भाई ये आपको दिख जाए स्क्रीन पर, लेकिन फिर भी नहीं दिखता है तो मैं इसकी जो पीडीएफ है वो अपने Telegram चैनल पर डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। और उसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से चेक करें। तो अब ये जो टॉपिक है रियल नंबर, जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है सिलेबस का रियल नंबर, तो उसके लिए देखो मैं यहाँ पे बुक लेके आया हूं और ये एक किताब मेरे पास जैसे भी है भाई फटी पुरानी, ज्ञान तो कहीं से भी मिल सकता है, ठीक है। तो आप ऐसा ना देखें कि किताब बड़ी पुरानी सी है, ज्ञान वही है, ठीक है। एनसीईआरटी ये जो है ये नाइन्थ क्लास की है और नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी में ये जो फर्स्ट टॉपिक हमारा लिखा है ये नंबर सिस्टम के अंदर रियल नंबर जो है, यहाँ पे देखिए नंबर्स के बारे में, natural numbers, integers, number line, ये सभी जो बात हुई है वो इस चैप्टर के अंदर की है। आ, देख रहा हूं कि आ, पता नहीं ये कैमरा फोकस करेगा कि नहीं, ये यहाँ पे लिखा है। आ, इसके बाद जो चैप्टर है हमारा पॉलिनोमियल भी है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी है, ये सारे चैप्टर्स हैं। लेकिन लेकिन ये और ज्यादा अच्छे से, यानी कि जो लाइन टू लाइन यहां पर लिखा है मैं उसके बारे में एक बार बात करता हूं, ठीक है। तो उसके लिए भी मैं एक बुक आपके सामने लेके आया हूं। ये नाइन्थ क्लास की बुक है, किसकी? आर एस अग्रवाल की, सुने भी होगी आपने, ठीक है। इस बुक के अंदर से यहां पे जो टॉपिक्स लिखे हैं वो एज इट इज मैच करते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा दिखाने की। आप देखिए यहां पर जो वेरी फर्स्ट लिखा हुआ है रियल नंबर्स, ठीक है, यहां पे ये टॉपिक लिखा है रियल नंबर। देखिए हमारे कोर्स में भी जो पहला टॉपिक है रियल नंबर्स, जहां पे लिखा है review of representation of natural numbers, integers, number line, ठीक है। यहां पे लिखा है review of representation, as it is line यूं की यूं लिखी हुई है, इसके अंदर सारी, ठीक है। हालांकि एक दो लाइन कटिंग है, कोई बात नहीं, इसका मतलब वो छोड़नी है, हमने करनी नहीं है, लेकिन ये सारा जो फर्स्ट रियल नंबर्स का लिखा, मैं पढ़ पढ़ के तो नहीं बताऊंगा क्योंकि आ, बस सिर्फ टॉपिक का नाम देख लेंगे, आ, आप पढ़ लेना इसको, रियल नंबर्स में ये जो दे रखा है। तो ये सारा जो है यहां से आप अगर मैच करेंगे इस किताब में से तो एज it is आपको मिलेगा। ये पहले वाला जो था, यहाँ पे लॉज ऑफ एक्सपोनेंट भी दे रखे हैं, ठीक है, फंडामेंटल थ्योरी भी दे रखी है। देखो ये ये यहाँ पे ये चीज दिखाना चाहूंगा आपको कि यहाँ पे देखो ये रेशनलाइज करके थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं, ये लिखा है ना वन अपॉन में a plus b root x, इसमें तो ब्लर हो रहा है ये, लेकिन ये देखो ये एज it is, अब ये कैमरा पता नहीं फोकस इसको करेगा कि नहीं, आ, बाकी मैं कोशिश करूंगा। देखो ये एज it is यहां पर लिखा हुआ है, एज it is यहां इसमें मेंशन किया हुआ है। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये जो फर्स्ट टॉपिक रियल नंबर्स का था वो नाइन्थ क्लास की आर एस अग्रवाल में लिखा हुआ है। इसी के साथ जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is polynomial, next topic is polynomial. तो पॉलिनोमियल यहां पे देखिए सेकंड सेक्शन बनाया हुआ है पॉलिनोमियल, और इसकी पहली लाइन में लिखा हुआ है definition of a polynomial in one variable, और यहां भी देखो लिखा है definition of a polynomial in one variable. तो आप चेक कर सकते हैं अगर आपको कहीं से ये बुक मिले तो। आपको मैं बस यही बताना चाह रहा था कि ये जो नाइन्थ क्लास के टॉपिक हैं और कुछ इसमें एक्स्ट्रा भी हैं चीजें जो आपकी टेंथ क्लास में, क्योंकि देखो सारा नाइन्थ में तो कवर नहीं हुआ, टेंथ का भी सिलेबस है, ठीक है, तो नाइन्थ का भी है टेंथ का भी है, तो ये पॉलिनोमियल का चैप्टर है हमारा, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा पॉलिनोमियल के बाद linear equation in two variables, next is linear equation in two variables, ठीक है, ये टॉपिक है और ये नेक्स्ट पेज पे लिखा है linear equation in two variable, ठीक है, आप देख सकें तो देखिएगा, कोशिश है, फिर भी अगर कहीं से बुक अरेंज हो जाती है तो भाई देख लेना प्लीज। ये हालांकि मैंने मैच कर लिया सारा, ठीक है। तो linear equation in two variables, इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो pair of linear equation in two variables, ये वाला जो टॉपिक है ये आपका टेंथ की बुक के अंदर है, ठीक है, दसवीं की एनसीईआरटी देख लें या जैसे भी है आप आर एस अग्रवाल देखें तो उसके अंदर ये इस तरह से इन किताबों में क्या है, ये ऐसे पूरा एक्सप्लेन करके लिखा हुआ है, ठीक है, सिलेबस को। तो ये भी आपका नाइन टेंथ का टॉपिक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट हमारा है this is quadratic equation, ये भी आपका नाइन्थ में आ जाता है, नाइन्थ टेंथ में आएगा ये। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, ठीक है, तो ये आपका सिलेबस। इसके अलावा इंट्रोडक्शन ऑफ यूक्लिड ज्योमेट्री, ये आपका नाइन्थ क्लास में आता है, ठीक है, यूक्लिड ज्योमेट्री के बारे में। तो इसके बाद नेक्स्ट है लाइंस एंड एंगल्स, तो ये सारा इसमें लिखा हुआ है भाई। अब मैं यहाँ पे अब इसको दिखाऊंगा तो ये प्रॉपरली पता नहीं विजिबल हो रहा है कि नहीं, मैं फिर बार बार बोल रहा हूँ इस बात में, लेकिन ये लिखा है इसमें, मैंने किताब आपको दिखा दी है, फ्रंट पेज आपको दिखा दिया है, ठीक है। इसी तरह से ये क्लास टेंथ की भी एनसीईआरटी है फटे हाल में फिर से, ठीक है।
तो इसके अंदर ये सारा लिखा है, आप देखेंगे तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन लिखा है, यहाँ पे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, ट्रायंगल्स है, ये सारे चैप्टर, क्वाड्रिलेटरल्स वगैरह, ये सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है सिलेबस में। लाइंस एंड एंगल्स अभी आप देख रहे हैं। इसके बाद ट्रायंगल्स का टॉपिक है, ये लिखा है ट्रायंगल्स, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंसी वगैरह ये सारा कुछ इसमें प्रूव करना है, कुछ थ्योरम्स हैं। इसी तरह से क्वाड्रिलेटरल्स हैं, क्वाड्रिलेटरल्स के अंदर भी एक तो यार ये है ना घूम जाता है, घूमा मत कर भाई, ठीक है। तो क्वाड्रिलेटरल्स पे थे हम, एक बार देख लेते हैं उसको, एक मिनट। तो ये क्वाड्रिलेटरल्स है, इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट सर्कल्स है, ठीक है, सर्कल के बारे में ही पढ़ना है। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो एरियाज के बारे में बात करेंगे, एरिया है, उसके बाद सरफेस एरिया और वॉल्यूम है, ठीक है। इनके अंदर नहीं बता रहा क्योंकि फिर ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, ये आप सभी ने पहले ही चेकआउट कर लिया होगा क्योंकि इतनी देर कौन वेट करते हैं, ये तो हम ही हैं जो इस पर टाइम लगा रहे हैं, ठीक है, ताकि सटीक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे। स्टैटिस्टिक्स है, अब स्टैटिस्टिक्स जो है वो नाइन्थ में भी है, वो टेंथ में भी है, वो इलेवंथ में भी है, ठीक है, तो उसका जो डिफिकल्टी लेवल है वो वहां तक जाएगा। इसी तरह प्रोबेबिलिटी जो है वो आपके नाइन्थ में भी है, टेंथ में भी है, और वो ट्वेल्थ तक आती है, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं, ये देखो आगे प्रोबेबिलिटी आ गया, प्रोबेबिलिटी है, ट्रिग्नोमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं, हाइट एंड डिस्टेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली उन्होंने सब कुछ मेंशन किया हुआ है कि हम जो पूछेंगे वो क्या पूछेंगे, पूरा दिया हुआ है। ऐसा नहीं कि जैसे अपने Haryana एचएसएससी में करते हैं, वो सिलेबस ही नहीं देते कम वक्त। बताओ HTET का सिलेबस मालूम था किसी को कि वो क्या देंगे? किसी को मालूम नहीं था। लेकिन ये जो एग्जाम्स हैं ये स्टैंडर्ड के एग्जाम हैं जो पहले से आपको सिलेबस बताते हैं और इससे बाहर नहीं पूछेंगे, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स आपने करने हैं। और एक बात और बता दूं, ये स्टार्टअप तो सिक्स क्लास से हो जाता है, तो वहां से आपको जो टेंथ तक का मैथ है वो डीपली स्टडी करना है, यानी कि आपको सारी बातें पता होनी चाहिए। अब चलो बातें तो पता लग गई, आपने पढ़ लिया सारा सिलेबस, लेकिन मेन बात आती है कि सिलेबस तो हमने पढ़ लिया, थ्योरी तो हमने पढ़ ली, लेकिन क्वेश्चन किस तरीके का आएगा, तो यही है मेन पॉइंट। तो जो क्वेश्चन आएंगे वो एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं, इसी पर मैं वर्क कर रहा था कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका जो है वो एक पर्टिकुलर टॉपिक से कैसा बनेगा। तो इसी की तैयारी के लिए अब आपको लग रहा होगा कि इसकी तैयारी कैसे करेंगे सर, ठीक है सिलेबस तो हमने देख लिया, लेकिन तैयारी कैसे होगी इसके बारे में बात कीजिए। तो मैं आपको बता दूं, जो हमने अभी तक मैथ पढ़ा है, मैं थोड़ा सा आपको खोल के बताता हूं इस बात को, जो हमने HTET में ही पढ़ा था वो मैथ जो था वो अप टू टेंथ लेवल का ही था। ध्यान दीजिएगा, वो अप टू टेंथ लेवल का ही था, जो मैंने वीडियोस डाली हुई है वो टेंथ लेवल का था। लेकिन, लेकिन क्या अब यहां पे वो प्रॉफिट एंड लॉस नहीं है, यहां वो परसेंटेज नहीं है, समझ रहे हो मेरी बात, यहां टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस नहीं है, यहां टाइम एंड वर्क नहीं है। तो ये नहीं है कि उसमें से ये सारे चैप्टर करो, नहीं, ये सारे नहीं करने हैं, चैप्टर करने हैं इसके अकॉर्डिंग जो इसमें दिए हुए हैं, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ट्रायंगल है, सर्कल है, क्वाड्रिलेटरल्स है, ये सारे हमें करने हैं। और करने के बाद फिर इनसे कंपटीशन में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो करने हैं। और वो कहां से होंगे, वो मैं कराऊंगा। कहां कराऊंगा? इस पेड कोर्स के अंदर जो आपके सामने अभी है। ये KVS का सब्जेक्ट स्पेशल बैच है जो मैं, जिसमें मैं आपको तैयारी करवाऊंगा, ठीक है। ये बैच आपको कहां से मिलेगा? ये बैच आपको मिलेगा Achievers Academy App पर। प्ले स्टोर पे आपने जाना है, प्ले स्टोर से Achievers Academy App को डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड करके उसमें आपने आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है, और लॉगिन करेंगे तो ऑल कोर्सेज में आपको ये जो आपको अभी दिखाई दे रहा है ये कोर्स मिलेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या दिया जाएगा? सबसे पहले तो आपको बेसिक क्लियर करवाया जाएगा कि भाई आ, इस चैप्टर में जैसे क्वाड्रिलेटरल है तो क्वाड्रिलेटरल होता क्या है, या पॉलिनोमियल है तो पॉलिनोमियल होता क्या है, इसके बारे में बताया जाएगा। उससे जुड़ी जो कंपटीशन में बातें पूछी जाती हैं वो बताई जाएंगी। और इसके साथ साथ जो सबसे ज्यादा होगा वो होगी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। कंसेप्ट समझा के फिर क्वेश्चन को प्रैक्टिस किया जाएगा। सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, ठीक है। जितने ज्यादा क्वेश्चन हम पढ़ेंगे उतनी ज्यादा हमारी जो है वो तैयारी होगी एग्जाम के लिए, ये ध्यान रखना। अब पीछे से तो कोई है नहीं ऐसा कि वहां से पता लग जाए कि क्या था, तो इसके लिए हम फॉलो क्या करेंगे, जो एनवीएस में एग्जाम थे, UPTET में जो एग्जाम थे, या और कोई सोर्स ऐसा लगेगा कि हाँ यार ये चीज इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है, तो उन सभी चीजों के बिहाफ पे हम इसको लेके चलेंगे, क्योंकि इसका अपना ये फर्स्ट टाइम एग्जाम हो रहा है, ठीक है। तो उसके बेस पर ही हम जो है इस कोर्स में पढ़ाई करेंगे, ठीक है। तो कोर्स आपको, अ, संडे तक, आ, कोशिश रहेगी कि संडे तक आपको ऐप पर ये शो हो, उससे पहले अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि अभी इस पे काम चल रहा है। और मैंने बताया कि आ, कोई भी काम मतलब ऐसे पढ़ाना होता तो शायद अब तक मैं पढ़ा चुका होता हूँ, लेकिन ये अंदर से ना आत्मा नहीं मानती है, ठीक है। आप लोगों का प्यार इतना ज़्यादा मिला है। आज भी मैं आ, गया था जब वेरिफिकेशन हो रही थी, HTET की बायोमेट्रिक हो रही थी, तो वहाँ पे बिहार से पाँच छः कैंडिडेट आए हुए थे। कहते कि सर हम स्पेशली बिहार से आए हैं, और जब हम आ रहे थे तो हमारे मन में चल रहा था कि हम राकेश सर से मिलेंगे, तो बाई चांस मैं उनसे मिला। मैं अपनी बेटी को लेने गया था स्कूल से, तो उसका स्कूल वहीं पर था, तो वो मुझे मिले, उन्होंने मेरे पैरों के हाथ लगाए। मैंने कहा अरे भाई तुम हाथ मिला लो। बोला नहीं, हमारे यहाँ पर गुरु का सम्मान ऐसे ही करते हैं। तो भाई जब उन्होंने ऐसा किया तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार, ये बच्चे अगर आपके लिए इतना कर रहे हैं, क्योंकि देखो हर बच्चा कोचिंग नहीं ले सकता, मैंने YouTube पे फ्री पढ़ाया, ठीक है। और ये कोर्स क्यों बना रहा हूँ, देखो इस कोर्स के लिए जो मेहनत आपने करनी थी वो मेहनत मैं करूंगा। दिन रात इसके लिए ऑब्जर्वेशन किया जाएगा कि ये क्वेश्चन डालना है, ये क्वेश्चन डालना है, एक्सपीरियंस मैं अपना डालूंगा, तभी जाके एक कोर्स बनता है। तो मेहनत लगती है, तो ये एक किस्म की गुरु दक्षिणा है जो मैं आपसे लूंगा इसके लिए। हालांकि मेरा मन नहीं मानता कि मैं पेड कोर्स बनाऊं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं देखो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने करियर को लेके सीरियस होते हैं कि नहीं यार हमें तो नौकरी करनी ही है, चाहे ये कोर्स कितने का भी हो हम लेंगे, हम करेंगे। मेरे पास डेली क्वेरीज आ रही हैं कि सर कब कोर्स आएगा, कब कोर्स आएगा। तो फिर मैंने सोचा यार जब बच्चे इतना मतलब मेरे मैथ्स को पसंद करते हैं तो फिर मुझे आगे आना चाहिए, और इसीलिए फिर मैं आज ये क्लास लेके आया, ये वीडियो आपके लिए बनाई। सिलेबस के हालांकि अंदर के कंटेंट मैंने नहीं बताए, लेकिन मैंने आपको बता दिया ये मिलेगा कहाँ पे, तो ये आप चेक कर लेना, क्योंकि मुझे लगता था कि भाई इसको बोल के ज़्यादा इस पर समय वेस्ट ना किया जाए, ठीक है। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा ताकि मैं देखूं उनको और फिर आपको जैसा भी रहेगा उसके बारे में बताएंगे, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक स्पेशल लाइन भी डाली कि तैयारी सफलता की, तो मेहनत करेंगे, मैं भी करूंगा, आपने भी बराबर की करनी है, ऐसा नहीं कि मैं, मैं मेहनत करूं, ठीक है। तो आपकी तैयारी करवाएंगे अच्छे से, कोशिश पूरी रहेगी। फिर भी भाई देखो फर्स्ट टाइम हो रहा है तो लेट्स सी क्या होता है। तो मिलते हैं फिर जल्दी इस कोर्स के साथ, और YouTube पर फ्री क्लासेस चलती रहेंगी, वहाँ पर आप ज़रूर बने रहिएगा। हो सकता है KVS से रिलेटेड क्लासेस भी मैं आपको बीच-बीच में देता रहूँ, ठीक है। तो इसी के साथ अलविदा, थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।